बनाएँगे बिना लहसुन प्याज का आलू की एकदम टेस्टी सब्ज़ी और बेसन की मिर्ची। तो फ्रेंड, मेरा वीडियो मिस ना करें, वीडियो पूरा देखें। और लहसुन प्याज, बिना लहसुन प्याज का हम आपको एकदम टेस्टी और बहुत चटपटा सब्ज़ी बना के दिखाएँगे और बेसन की मिर्ची बनाएँगे फ्रेंड, क्योंकि अब नवरात्र आ रहा है। अगर आप एकासना करते हो, एक टाइम खाना खाते हो तो ये सब्ज़ी और बेसन की मिर्ची बना के खा सकते हो। एक टाइम खाना खाते हो तब फ्रेंड, और ये क्योंकि नवरात्र अब आने वाला है और बिना लहसुन प्याज के खाना खाना चाहिए तो अच्छा रहता है, क्योंकि लहसुन प्याज नहीं बनाना चाहिए। अगर आप माता जी का व्रत रख रहे हो तो यही यही सब्ज़ी बना के खाएँ। और देखिए आपको लगी नहीं, लगेगा ही नहीं कि बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी है। तो चलिए फ्रेंड, हम फटाफट बिना लहसुन प्याज की आपको सब्ज़ी बना के दिखाते हैं। तो वीडियो पे बने रहें, वीडियो मिस ना करें, वीडियो शुरू से पूरा देखें। तो पहले जो हम बेसन की मिर्ची बनाने वाले हैं, मैंने सौ ग्राम बेस, सौ ग्राम मतलब मिर्च लिया है, हरी मिर्च। और ये मिर्च को हम डंटी नहीं निकाले, अच्छे से मिर्च को धो लिया है। अब गर्म पानी में पाँच मिनट के लिए सिर्फ़ उबालना है। अब हम आलू की सब्ज़ी बना लेते हैं। आलू की सब्ज़ी के लिए मैंने छोटा बेबी बेबी आलू मैंने उबाल के रखा है और इसमें मैंने सिर्फ़ टमाटर कद्दूकस कर रखा है और हरी मिर्च। तो ये देखिए मेरे हरी मिर्च एकदम उबल गए हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे। थोड़ा सा मैंने एक चुटकी नमक डालेंगे क्योंकि जो हमारी मिर्चा है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, सॉफ्ट हो जाए। अब हम तेल गरम हो चुका है तो आलू की सब्ज़ी बना लेते हैं। तो इसमें मैंने जीरा और राई डाला है और थोड़ी सी मैंने मेथी डाला है। अगर एक टाइम खाना खा रहे हो तो आप ये सब चीज़ डाल सकते हो। फल फ्रूट खाते हो फ्रेंड तो नहीं डालना, ये सब्ज़ी नहीं खाना। तो देखो मैंने थोड़ा सी हींग डाला है और टमाटर मिर्ची मैंने कद्दूकस कर रखा है, तो टमाटर मिर्ची हमने डाला है। और हमारी मिर्चा भी अच्छे से एकदम सॉफ्ट उबल गई है, तो मिर्चा को हम छन्नी में छान लेंगे। और ये देखिए हमारा, अब इसमें हम मसाला ऐड कर लेते हैं। तो मसाले में मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर लिया है, थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर लिया है, थोड़ा सा हमने इसमें जीरा पाउडर लिया है। बस इतना ही मसाला डालना है और अच्छे से मसाले को भूज लेंगे। अगर आपके पास ताज़ी दही हो, अच्छी दही हो तो दही डालें। तो मैंने इसमें दो चम्मच दही डालूँगी, एकदम ताज़ी दही है, खट्टी दही ना डालें नहीं तो ये सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी। तो इस तरह से देखिए आपको लगेगा ही नहीं कि बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी है। तो फ्रेंड मैंने आलू को कट करके रखा है, इसमें अढ़ाई सौ ग्राम आलू है। तो आप जितना आप अगर खाना खाते हो उस तरह से ही आप अपने लिए बनाएं। और फ्रेंड जब भी अगर माता रानी के लिए आप व्रत रख रहे हो तो सुख शुद्ध खाना खाएँ, लहसुन प्याज से एकदम दूर रहें और लहसुन प्याज यूज़ नहीं करना चाहिए नौ दिन। अगर आप माता जी के व्रत रख रहे हो, चाहे माता जी की पूजा कर रहे हो तो लहसुन प्याज नहीं खाना चाहिए। अब इसमें मैंने थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है। अब इसमें हम नमक डाल लेंगे और थोड़ा सा इसमें हम आधी गिलास पानी डालेंगे। हम ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं तो इसको आप चावल के साथ भी खा सकते हो, पराठे के साथ खा सकते हो, चाहे पूड़ी के साथ भी फ्रेंड ये सब्ज़ी खा सकते हो। तो इस तरह से आ, अगर आप सोच रहे होगे आज हम क्या बना के खाएँ तो इस तरह से आप सब्ज़ी बना के खा सकते हो फ्रेंड, आपको अच्छी लगेगी। और बेसन की मिर्ची भी बहुत खाने में टेस्टी लगती है तो हम बेसन की मिर्ची बनाकर आप रख सकते हो। बेसन की मिर्ची इस तरह से बना के रखोगे तो आपकी बेसन की मिर्ची ख़राब नहीं होगी और अच्छी लगेगी। तो इस तरह से आप बेसन की मिर्ची बना सकते हो। तो फ्रेंड हमने पानी डाल दिया है और देखिए मैंने बेसन भी छान लिया है। अब इसमें हींग डाला है, दो चम्मच ऑयल लिया है और हींग डाल दिया है क्योंकि हींग पेट के लिए सही रहता है। अब इसमें हम जीरा नहीं सौंफ डालेंगे क्योंकि अगर आप बेसन की मिर्ची बना रहे हो तो सौंफ ही डालें। अब इसमें हमने सौंफ और हींग डाल दिया। बेसन को फ्राई करेंगे। अब बेसन की मिर्ची बहुत अलग तरीके से बना रहे हैं और ये आपकी बेसन की मिर्ची ख़राब नहीं होती है तो इस तरह से आप बेसन की मिर्ची बना के रख सकते हो। और गर्मी हो चाहे सर्दी हो, एकदम नहीं ख़राब हो, हो सक होती है। तो हमने बेसन को अच्छे से भूज लेंगे जब तक से बेसन सोना नहीं हो जाता है तो बेसन को भूजते रहना है। अब इसमें हम बेसन को अच्छे से भूज ले जब तक से खुशबू नहीं आती है। अब इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे कलर के लिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च डालेंगे तीखापन के लिए, क्योंकि मिर्ची जो मैंने जो हरी मिर्च लिया वो तीखा नहीं होता है, बहुत कम तीखी होती है। अब इसमें फ्रेंड आमचूर पाउडर ज़रूर डालें। अगर आमचूर पाउडर नहीं डालोगे तो ये जो बेसन की मिर्ची है आपको खाने में थोड़ा चटपटी नहीं लगेगी। अगर आमचूर पाउडर नहीं डाल रहे हो तो नीम, नींबू भी डाल सकते हो। अगर नींबू नहीं डाल सकते हो तो थोड़ी सी इसमें आधी चम्मच दही भी ऐड कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड अगर दही की जगह अगर आमचूर पाउडर आप डाल सकते हो तो वो डालें, नहीं तो नींबू डाल सकते हो, दही सही नहीं होगा। तो इसलिए फ्रेंड हम बता रहे हैं, अगर आपके घर में नहीं हो तो आप डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं हो। तो हमने बेसन को अच्छे से भूज लिया है और बेसन को पाँच मिनट तक मसाले वसाले सब भूज लेंगे हम। उसके बाद हम इसमें मिर्ची ऐड कर देंगे और मिर्ची को सारे को मिक्स कर लेंगे हम। तो फ्रेंड एक बार इस तरह से बेसन की मिर्ची ज़रूर बना के खाएं, बहुत लाजवाब लगती है और ये आपकी बेसन की मिर्ची ख़राब भी नहीं होती है। तो फ्रेंड नौ दिन नौरता चलेगा तो आप इस तरह से आप अपने लिए बेसन की मिर्ची बना कर रख लें। अगर आप पराठे खा रहे हो चाहे पूड़ी खा रहे हो तो इसमें आप बेसन की मिर्ची खा सकते हो फ्रेंड, ये तीखी भी नहीं होती है। और आप सबको नवरात्र शुभ हो, हैप्पी नवरात्र।
तो फ्रेंड, आपको ये बेसन की मिर्ची कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और हाँ आलू की सब्ज़ी भी आपको कैसी लगी, बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी है और बेसन की मिर्ची फ्रेंड तो आप ज़रूर आप लोग भी अपने घर में बनाएँ और खाएँ और अपना व्रत खोलें। तो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और बेल आइकन ज़रूर दबाइए कि आपको हर नई नई वीडियो आने वाला मिल सके। जितना हो सके हमारे वीडियो शेयर भी करें। तो देखिए आलू की सब्ज़ी फ्रेंड बन के एकदम रेडी हो चुकी है, कितनी अच्छी लग रही है और बहुत अच्छी खुशबू आती है। हो सके तो इसमें आप थोड़ा सा मेथी, कस्तूरी मेथी भी डालें, उससे क्या ना फ्लेवर बहुत अच्छी आएगी और खुशबू भी बहुत अच्छी रहती है आलू की सब्ज़ी में। तो ये देखिए फ्रेंड, फटाफट मैंने बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी बना के दिखाई हूँ। आपको वीडियो कैसा लगा है ज़रूर कमेंट में बताइएगा और जितना हो सके हमारा वीडियो शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड, नया नया वीडियो लेके हम आते रहेंगे और नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे फ्रेंड। तब तक से बाय और ठीक केयर, हैप्पी नवरात्र।